नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में स्थानीय नियोजन नीति को मुद्दा बनाने की तैयारी। Jharkhand में क्षेत्रीय भाषा विवाद और आंदोलन का स्वरूप बदल गया है। पूर्व में बोकारो और धनबाद जिला में भोजपुरी, मगही और मैथिली को क्षेत्रीय भाषा का दर्जा दिए जाने के विरोध में दोनों जिलों के अलावा पूरे Jharkhand में इसका विरोध हुआ। अब इन जिलों से आंदोलन का कारण बनी भाषाओं को हटाए जाने के बाद भी क्षेत्रीय भाषा विवाद का मुद्दा बदल गया है। भोजपुरी, मगही और मैथिली के बाद अब Jharkhand मूल के सामाजिक धार्मिक संगठन बंगला, उड़िया को क्षेत्रीय भाषा का दर्जा देने के खिलाफ खड़े हो गए हैं। यही वजह है कि पूर्व में कई आदिवासी मूलवासी संगठनों के द्वारा आंदोलन को लेकर जो रणनीति बनाई गई थी उसमें कोई बदलाव नहीं किया गया। अब क्षेत्रीय भाषा के साथ साथ 1932 के खतियान आधारित स्थानीय नीति और नियोजन नीति को लेकर Hemant सरकार पर दबाव है। Jharkhand में 24 फरवरी से बारिश। Jharkhand में एक बार फिर मौसम का मिजाज बदलने वाला है। बुधवार 23 फरवरी की शाम से मौसम में बदलाव दिखने की संभावना है। वहीं 24 फरवरी से राज्य के कई जिलों में बारिश की संभावना जताई गई है। यह स्थिति 26 फरवरी तक रहने की उम्मीद है। इसके बाद ही मौसम साफ होगा। इस दौरान न्यूनतम तापमान में 2 से 3 डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी की संभावना जताई गई है। वहीं मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। मौसम केंद्र Ranchi के मुताबिक बुधवार की दोपहर या शाम से Jharkhand में मौसम का मिजाज बदलने वाला है। इस दिन दोपहर या शाम के समय आंशिक बादल छाए रहेंगे। 24 फरवरी को राज्य के उत्तरी और मध्य भाग, Ranchi, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी तथा रामगढ़ में कहीं-कहीं गर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्जे की बारिश की संभावना जताई गई है। लोहरदगा से 10 लाख के इनामी नक्सली बलराम सहित 9 गिरफ्तार। लोहरदगा जिले के पेशरार थाना क्षेत्र के बुलबुल जंगल में नक्सलियों के खिलाफ पुलिस द्वारा चलाए गए सर्च ऑपरेशन में बड़ी सफलता मिली है। पुलिस ने 10 लाख रुपए के इनामी भाकपा जोनल कमांडर बलराम उरांव सहित 9 नक्सलियों को गिरफ्तार किया है। साथ ही एक महिला नक्सली को भी गिरफ्तार किया है। इस अभियान में एक नक्सली मारा भी गया था। इसकी पहचान 1 लाख का इनामी दिनेश के रूप में हुई है। वहीं इनामी नक्सली बलराम पर विभिन्न क्षेत्रों में बयासी मामले दर्ज हैं। Hemant Soren के खिलाफ बन्ना गुप्ता की बगावत। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के रवैया को लेकर कांग्रेस नेताओं का आक्रामक रुख चिंतन शिविर के तीसरे दिन भी देखने को मिला। कर्मचारी चयन आयोग की परीक्षाओं में हिंदी की अनदेखी का सवाल उठाते हुए स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा कि हमारी हालात वैसी हो गई है, जब मांझी ही नाव डुबोए तो उसे कौन बचाए। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता मुख्यमंत्री hemant Soren पर सीधा निशाना साधते हुए बयान दिया कि मुख्यमंत्री कांग्रेस पार्टी को समाप्त करना चाहते हैं। बन्ना गुप्ता ने कहा कि पार्टी का पूरा वोट बैंक जेएमएम की तरफ शिफ्ट करने की कोशिश की जा रही है।
ऐसे में ऐसी सोच वाली गठबंधन सरकार का कोई औचित्य नहीं बनता है। बन्ना गुप्ता ने साफ कहा कि जब पार्टी नहीं बचेगी तो हम भी नहीं बचेंगे। बन्ना गुप्ता ने कहा कि कांग्रेस पार्टी की विचारधारा और सिद्धांत कभी कमजोर नहीं होने देना है और राष्ट्रभाषा के साथ कभी समझौता नहीं किया जा सकता। हाई स्कूल शिक्षक बनने के लिए Jharkhand से मैट्रिक इंटर उत्तीर्ण होना अनिवार्य। अब हाई स्कूल में स्नातक प्रशिक्षित शिक्षक नियुक्ति होने के लिए भी सामान्य श्रेणी के अभ्यर्थियों को Jharkhand के स्कूलों एवं कॉलेजों से मैट्रिक तथा इंटरमीडिएट उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। हालांकि आरक्षित श्रेणी के अभ्यर्थियों पर यह प्राविधान लागू नहीं होगा। साथ ही सभी अभ्यर्थियों को स्थानीय रीति रिवाज, भाषा एवं परिवेश का ज्ञान भी जरूरी होगा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इसे लेकर नियुक्ति नियमावली में संशोधन किया है। संशोधित नियमावली मंगलवार को अधिसूचित हो गई है। इससे राज्य में हाई स्कूलों में शिक्षकों के लगभग दस हजार तथा प्रधानाध्यापकों के छह सौ अड़तीस पदों पर नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है। शारीरिक शिक्षक के लिए 50 प्रतिशत अंकों के साथ बीपीएड अनिवार्य। हाई स्कूलों में शारीरिक शिक्षक नियुक्ति होने के लिए मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से कला, विज्ञान अथवा वाणिज्य में न्यूनतम 50 प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक डिग्री एवं शारीरिक शिक्षा में स्नातक डिग्री बीपीएड अनिवार्य किया गया है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति तथा दिव्यांगों को इसमें पाँच प्रतिशत की छूट मिलेगी। हाई स्कूल शिक्षक नियमावली के लिए किसी अभ्यर्थियों को संबंधित विषय में तीन साल की स्नातक की पढ़ाई अनिवार्य रूप से करनी होगी। इसका मतलब यह है कि सब्सिडरी विषय में उत्तीर्ण होना मान्य नहीं होगा। यदि कोई अभ्यर्थी किसी विषय में सब्सिडरी विषय के साथ उत्तीर्ण है तो वह उक्त विषय का शिक्षक नहीं बन सकेगा। Jharkhand के स्कूलों को सरकार ने दिया 125 करोड़ अनुदान, खर्च मात्र 26 प्रतिशत। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में रंग रोगन, साफ सफाई एवं जरूरी चीज़ों की खरीद के लिए समग्र शिक्षा अभियान के तहत 125 करोड़ रुपए दिए गए, लेकिन अभी तक इनमें विभिन्न स्कूलों द्वारा 26 प्रतिशत ही राशि खर्च की जा सकी। मंगलवार को हुई वर्चुअल बैठक में यह बात सामने आने के बाद स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव राजेश शर्मा ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों एवं जिला शिक्षा अधीक्षकों को खर्च में तेजी लाने तथा 31 मार्च तक शत प्रतिशत खर्च सुनिश्चित करने के सख्त निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि यह मामला स्कूलों के सीधे विकास तथा बच्चों की सुविधाओं से जुड़ी है, इसलिए किसी भी हाल में राशि सरेंडर नहीं होनी चाहिए। नई शराब नीति को मंत्री की हरी झंडी। Jharkhand में शराब की खरीद बिक्री में छत्तीसगढ़ मॉडल लागू होगा। शराब की खरीद बिक्री व राजस्व वृद्धि के लिए राज्य सरकार ने Chhattisgarh state marketing corporation limited को कंसल्टेंट नियुक्त किया है, जिसने नई शराब नीति पर उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग को अपनी रिपोर्ट दी थी।
रिपोर्ट की समीक्षा के बाद उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो ने नई शराब नीति पर अपनी सहमति दे दी है। अब इससे संबंधित फाइल आगामी 24 फरवरी को प्रस्तावित कैबिनेट की बैठक में जाएगी। कैबिनेट की सहमति के बाद आगामी वित्तीय वर्ष में शराब की थोक व खुदरा बिक्री को राज्य सरकार अपने हाथों में ले सकती है। डोरंडा कोषागार के दोषियों की संपत्ति हो सकती है जब्त। चारा घोटाले के सजायाफ्ता लालू प्रसाद सहित सभी अभियुक्तों पर अब प्रवर्तन निदेशालय ईडी का शिकंजा भी कसेगा। डोरंडा कोषागार से एक सौ उनचालीस करोड़ रुपए की अवैध निकासी के केस जो भी ईडी टेक ओवर करने जा रहा है। सीबीआई की विशेष अदालत ने दो दिन पूर्व सजा पा चुके लालू प्रसाद सहित सभी पचहत्तर अभियुक्त व उक्त केस के सभी मृतकों के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग अधिनियम में केस दर्ज होगा और नए सिरे से उनकी संपत्ति की जांच होगी। Jharkhand में कोरोना के उनचास नए केस मिले हैं, जबकि पंचानवे मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या छः सौ सैंतालीस है। भारत में चौदह हज़ार आठ सौ निन्यानवे नए केस मिले हैं, जबकि तीस हज़ार नौ सौ इक्कीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख इकसठ हज़ार एक सौ छियासी है। Jharkhand के राज्यपाल ने कहा, आश्वासन नहीं, मुझे परिणाम चाहिए। राज्यपाल सह कुलाधिपति रमेश बैस विश्वविद्यालयों के कार्यों की प्रगति से संतुष्ट नहीं हैं। उन्होंने मंगलवार को विश्वविद्यालयों के शैक्षणिक एवं प्रशासनिक कार्यों की समीक्षा के क्रम में साफ साफ कहा कि तीन माह के कार्यों से वे संतुष्ट नहीं हैं। विश्वविद्यालयों में समस्याएं आज भी बनी हुई है। उन्होंने अविलंब इसमें सुधार करने के सख्त निर्देश कुलपतियों को देते हुए कहा कि अब केवल आश्वासन देने से काम नहीं चलेगा, उन्हें परिणाम चाहिए। उन्होंने कहा कि वे ये बातें पूरी गंभीरता से कह रहे हैं। खूंटी से अफीम की खेती करने वाले तीन लोग गिरफ्तार। खूंटी जिला पुलिस ने मंगलवार को अफीम की गैरकानूनी खेती करते हुए तीन व्यक्ति को रंगे हाथ गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार तीनों व्यक्ति जिले के अड़की थाना क्षेत्र के रहने वाले हैं। पुलिस ने अफीम की खेती के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान के दौरान अड़की थाना क्षेत्र के चिरूडीह से दो और पंडुडीह से एक व्यक्ति को अफीम की खेती से गिरफ्तार किया। इसकी जानकारी देते हुए जिला पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर ने बताया कि जिला क्षेत्र में किए गए अफीम की खेती के खिलाफ पुलिस का अभियान जोर शोर से चल रहा है। विफलता छिपाने के लिए रचा गया भाषा विवाद, रघुवर दास। पूर्व मुख्यमंत्री व भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने कहा है कि Hemant सरकार ने विफलताओं को छिपाने के लिए भाषा विवाद का षड्यंत्र रचा है। दास ने कहा कि भारत एक बहुभाषी देश है, भाषा की बहुलता को लेकर कभी कोई कठिनाई पैदा नहीं हुई, लेकिन Hemant सरकार नियोजन नीति के बहाने भाषा विवाद को जन्म देकर Jharkhand के युवाओं के भविष्य से खिलवाड़ कर रही है। सरकार नई नियोजन नीति लाकर युवाओं को भटकाने की कोशिश कर रही है।
उन्होंने Hemant सरकार की नियोजन नीति पूरी तरह से असंवैधानिक बताते हुए कहा कि उच्च न्यायालय में नई नियोजन नीति का रद्द होना लगभग तय है। Jharkhand में सत्तारूढ़ गठबंधन की कांग्रेस पार्टी तथा झामुमो ने चुनाव के दौरान जनता से कई लुभावने वादे किए हैं। विधानसभा में सवालों का स्पष्ट जवाब दे अधिकारी स्पीकर। Jharkhand विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने बजट सत्र को सुचारू रूप से संचालित करने के लिए उच्च स्तरीय बैठक के दौरान राज्य सरकार के अधिकारियों को विधेयकों को बारीकी से जांच करके ही विधानसभा में पटल पर रखने का निर्देश दिया। उन्होंने Jharkhand वित्त विधेयक 2021 और पंडित रघुनाथ मुर्मू जनजातीय विश्वविद्यालय विधेयक 2021 में सामने आई त्रुटियों का हवाला भी दिया। उन्होंने सदन में पूछे जाने वाले सवालों का स्पष्ट जवाब देने के लिए अधिकारियों को सचेत भी किया है। लोहरदगा में शिक्षकों का तबादला रद्द। लोहरदगा जिले में पिछले दिनों शिक्षकों के हुए हस्तांतरण को स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने रद्द कर दिया है। साथ ही तबादला करने वाले सेवानिवृत्त हो चुके तत्कालीन जिला शिक्षा पदाधिकारी सह जिला शिक्षा अधीक्षक अखिलेश कुमार चौधरी के खिलाफ कार्रवाई का निर्देश दिया। इसके लिए शिक्षा सचिव राजेश कुमार शर्मा ने लोहरदगा के उपायुक्त को निर्देश दे दिया है। शिक्षा सचिव ने पत्र लिखा है कि लोहरदगा के डीईओ सह डीएससी ने बड़े पैमाने पर प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षकों का तबादला किया है। सरकारी योजनाओं का लाभ जरूर ले सीएम Hemant. राज्य के समग्र विकास के लिए ग्रामीण अर्थव्यवस्था का मजबूत होना बेहद जरूरी है। ऐसे में ग्रामीण क्षेत्रों के उत्थान पर सरकार का विशेष जोर है। मुख्यमंत्री hemant Soren ने मंगलवार को साहेबगंज जिले के पतना प्रखंड स्थित धर्मपुर में आम जनता के साथ सीधा संवाद के दौरान ये बातें कही। मुख्यमंत्री ने कहा कि गांव में रहने वाले किसानों, मजदूरों, महिलाओं और नौजवानों समेत सभी वर्ग और सबके हितों को ध्यान में रखकर कार्य योजनाएं बनाई जा रही है। इसमें आम जनता की भावनाओं का विशेष ख्याल रखा जा रहा है ताकि उन्हें उनका वाजिब हक और अधिकार मिल सके। अराजपत्रित कर्मचारी महासंघ ने हड़ताल का समर्थन किया। Jharkhand राज्य अराजपत्रित कर्मचारी महासंघ द्वारा ट्रेड यूनियनों, कर्मचारियों और मजदूरों के फेडरेशन के आह्वान पर केंद्र सरकार की नीतियों के विरोध में 28 व 29 मार्च को Jharkhand में कार्यरत कर्मचारियों ने हड़ताल का समर्थन किया है। महासंघ के महामंत्री सुनील कुमार शाह ने कहा कि ट्रेड यूनियनों की हड़ताल मजदूर विरोधी चार लेबर कोड को रद्द करने सहित मजदूरों की लंबित मांगों को लेकर की जा रही है। बीजेपी के 27 नेताओं को अग्रिम जमानत। Ranchi के सांसद संजय सेठ, मेयर आशा लकड़ा समेत 27 भाजपा नेताओं को मंगलवार को Jharkhand हाईकोर्ट ने अग्रिम जमानत प्रदान कर दी है। जस्टिस ए के चौधरी की अदालत ने सभी को पच्चीस पच्चीस हजार रुपये की निजी मुचलके पर जमानत प्रदान करने का निर्देश दिया। Jharkhand विधानसभा में नमाज पढ़ने के लिए आवंटित कक्ष के विरोध में भाजपा ने प्रदर्शन किया था। इसके बाद पुलिस ने सभी के खिलाफ नामजद प्राथमिकी दर्ज की थी।
बोकारो से अक्टूबर से पहले शुरू हो जाएगी उड़ानें। बोकारो एयरपोर्ट से 15 अगस्त से 2 अक्टूबर के बीच कमर्शियल फ्लाइट शुरू कर दिए जाएंगे। उड़ान सेवा शुरू करने को लेकर लाइसेंस के लिए बोकारो इस्पात प्रबंधन शुक्रवार को director general of civil aviation के समक्ष आवेदन करेंगे। उक्त बातें एयरपोर्ट परिसर में सोमवार को उड़ान सेवा शुरू करने को लेकर आयोजित समीक्षात्मक बैठक के दौरान बोकारो विधायक बिरंची नारायण ने कही। बैठक में बीएसएल की ओर से संचार प्रमुख मणिकांत धान एवं एयरपोर्ट अथॉरिटी से मैनेजर प्रियंका मौजूद रही। Jharkhand में 6 मार्च से आरजेडी का सदस्यता अभियान। लालू यादव और लालू यादव की पार्टी राजद फिर से एक बार चर्चा में है। लालू यादव को जहां चारा घोटाले के एक और मामले में पाँच साल की सजा हुई, वहीं उनकी पार्टी लालटेन की लौ को गांव-गांव, घर-घर तक पहुंचाने का लक्ष्य लिए राजनीति के मैदान में कूद पड़ी है। सदस्यता अभियान के बहाने Jharkhand में लालू यादव को जेल और दूसरों को बेल के मुद्दे पर राजद के कार्यकर्ता जन गोलबंदी की राजनीति बना रहे हैं। Jharkhand में सदस्यता अभियान का लक्ष्य 25 लाख रखते हुए इसकी शुरुआत संथाल परगना से 6 मार्च को होने जा रही है। खूंटी में अधिकारी और कर्मचारी सीख रहे मुंडारी भाषा। खूंटी उपायुक्त शशि रंजन के निर्देश पर समाहरणालय सभागार में मंगलवार को विशेष मुंडारी क्लास का आयोजन किया गया। स्थानीय भाषा का उचित ज्ञान और इसके विकास के उद्देश्य से जिले के पदाधिकारियों व कर्मियों के लिए मुंडारी की विशेष क्लास का आयोजन किया जा रहा है। उपायुक्त ने कहा कि विशेष कक्षा के माध्यम से भाषा सहज, पैनी और संवाद्य होती है। स्पेशल क्लास में मुंडारी सीखने से जिले के पदाधिकारियों और कर्मियों को धरातल पर कार्य करने और लोगों से बेहतर संवाद स्थापित करने में सुगमता होगी। मोरहाबादी से फुटपाथ दुकानदारों को हटाने से हाई कोर्ट नाराज। Ranchi के मोरहाबादी मैदान के फुटपाथ दुकानदारों को हटाने के खिलाफ दायर याचिका पर Jharkhand हाईकोर्ट के जस्टिस राजेश शंकर की अदालत ने सुनवाई की। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इस मामले की सुनवाई हुई। इस दौरान अदालत ने प्रार्थी का पक्ष सुना। इसके बाद अदालत ने नाराजगी जताते हुए कहा कि बिना नोटिस दिए मोरहाबादी मैदान से फुटपाथ दुकानदारों को क्यों हटा दिया गया। विधि व्यवस्था का मामला सरकार के पास है। दिल्ली से Jharkhand की पांच बच्चियां मुक्त। Jharkhand के मुख्यमंत्री hemant Soren के सार्थक प्रयास से लगातार मानव तस्करी के शिकार बालक व बालिकाओं को मुक्त कराकर उन्हें पुनर्वास कराया जा रहा है। इसी कड़ी में मानव तस्करी के शिकार Jharkhand के गुमला जिले की पांच बच्चियों को दिल्ली से मुक्त कराया गया। उन्हें वापस Jharkhand लाया जा रहा है। इसके बाद उन्हें विभिन्न योजनाओं से जोड़कर नई दिशा दी जाएगी ताकि वे फिर इस दलदल में नहीं फंसे।
आज Jharkhand के 1250 शिक्षण संस्थान के कर्मचारी रहेंगे हड़ताल पर। राज्य में संचालित 1250 वित्त रहित संस्कृत स्कूल, हाई स्कूल, मदरसा व इंटर कॉलेजों में 23 फरवरी को शैक्षणिक हड़ताल रहेगी। पठन पाठन सहित सारी शैक्षणिक गतिविधियां ठप रहेंगी। शिक्षक व कर्मचारी काम नहीं करेंगे। शिक्षण संस्थानों के प्रवेश द्वार पर धरना प्रदर्शन होगा। विभिन्न मांगों को लेकर राज्य Jharkhand वित्त रहित संघर्ष मोर्चा की ओर से आंदोलनात्मक कार्यक्रमों की घोषणा की गई है। महाशिवरात्रि को लेकर बाबा धाम में प्रशासनिक तैयारी शुरू। देवघर के बाबा नगरी में महाशिवरात्रि की तैयारी शुरू हो गई है। सोमवार से बाबा मंदिर परिसर स्थित मंदिरों के शिखर से पंचशूल उतारने का काम शुरू हो गया है। वहीं बाबा भोलेनाथ और पार्वती मंदिर का पंचशूल आगामी 27 फरवरी 2022 को उतार कर साफ सफाई की जाएगी। इधर पंचशूल को स्पर्श करने की श्रद्धालुओं की भीड़ उमड़ पड़ी है। पहले दिन सोमवार को बाबा मंदिर परिसर स्थित भगवान गणेश, मां संध्या और महाकाल भैरव मंदिर के शिखर से पंचशूल उतारा गया। परंपरा के अनुसार भंडारी परिवार के शिव शंकर भंडारी और भोला भंडारी के नेतृत्व में छह टीम के सदस्यों ने इन मंदिरों से पंचशूल उतारा। पंचशूल उतारते ही मंदिर प्रांगण में उसे स्पर्श करने के लिए श्रद्धालुओं की भीड़ जुट गई है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.